हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एप्लीकेशन पेज पर बॉर्डर लगाने के लिए और साथ ही साथ वाटरमार्क लगाने के लिए बहुत सारी फैसिलिटीज़ दिया हुआ है। आप अलग-अलग तरीके के शेप में अलग-अलग तरीके के बॉर्डर जो है आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आप अपने नाम का वाटरमार्क कैसे लगाएंगे? आप अपने नाम का या अपने कॉलेज इंस्टीट्यूट के नाम का या फिर अपने कंपनी के नाम का वाटरमार्क कैसे लगाएंगे? दोस्तों अगर आपके मन में भी यह सवाल है तो यह वीडियो खास आपके लिए है। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप MS Word application का यूज़ करके अपने नाम का बहुत ही आकर्षक पेज पर वाटरमार्क लगा सकते हैं और साथ ही साथ अपने नाम का बॉर्डर भी लगा सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, वीडियो को आप कहीं पर भी स्किप नहीं करिएगा, नहीं तो आप इसे आसानी से नहीं सीख पाएंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मैं अभय पांडे CCI Education Nagra के इस डिजिटल क्लास में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं। दोस्तों सबसे पहले हम अपने कंप्यूटर में MS Word application को ओपन कर लेते हैं। इसके लिए कीबोर्ड में हम विंडो are करेंगे और विन वर्ड यहाँ टाइप करके ओके कर देंगे तो आप देखेंगे कि आपके कंप्यूटर में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरे पेज पर वाटरमार्क लगाने वाला बताने वाला हूँ और साथ ही साथ जो है आपको पेज पर अपने नाम का या अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट या फिर किसी भी तरह की कंपनी का नाम दे करके और आप उसका बॉर्डर भी लगाने का काम कर सकते हैं। तो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप पूरा लास्ट तक आप वीडियो देखिएगा, कहीं पर भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको माउस को थोड़ा सा ऊपर की तरफ ड्रैग करना है और ऊपर में आकर के आपको डबल क्लिक करना है, यानी जो हेडर का एरिया है उस पर आप जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि हेडर सेक्शन जो है वो ऑन हो जाएगा। और दोस्तों इतना कर लेने के बाद अब आपको सीधे चलना है टैब बार पर और यहाँ से चले आना है इंसर्ट टैब में। दोस्तों इंसर्ट टैब में आएंगे तो थर्ड नंबर का आपको ग्रुप मिलेगा इलस्ट्रेशन का, जहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा शेप। दोस्तों शेप वाले ऑप्शन पे आपको आना है और यहां पर आने के बाद से आपको एक रेक्टेंगल ले लेना है। दोस्तों जैसे ही रेक्टेंगल को आप सेलेक्ट करेंगे तो पेज एरिया में आने के बाद से आपका माउस पॉइंटर जो है वो एक प्लस के सिंबल में कन्वर्ट हो जाएगा और उसके बाद माउस का लेफ्ट बटन आप प्रेस करके और इस शेप को आप पूरा नीचे तक यानी पूरे पेज पर ड्रैग कर लीजिए। दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमने पूरे पेज पर इस पूरे के पूरे शेप को ड्रैग कर लिया है और ड्रैग करने के बाद अब आपको स्क्रॉल बार को पकड़ना है और ऊपर की तरफ इसको खींच कर लेके चले जाना है। दोस्तों इसके बाद से आप इस शेप वाले एरिया में आइए और माउस का राइट बटन क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐड टेक्स्ट का। दोस्तों इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका कर्सर जो है वो ब्लिंक करने लगेगा।
दोस्तों अब यहाँ पर जो भी आप कंपनी का नाम या अपना नाम या जो कुछ भी नाम टाइप करना चाहते हैं, जो वाटर मार्क पे आपको रखना है उसे आप टाइप कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं यहाँ पर अपने इंस्टीट्यूट का नाम टाइप कर लेता हूँ और इसको टाइप करने के बाद इसे हम शिफ्ट बटन के साथ भी चाहें तो आसानी के साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों इसको हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है और सेलेक्ट करने के बाद अब मैं इसकी एक कॉपी क्रिएट करूँगा। दोस्तों यहाँ पर कॉपी करने के लिए आप होम टैब के अंतर्गत क्लिप बोर्ड वाले ग्रुप में कॉपी ऑप्शन का भी यूज़ कर सकते हैं या कंट्रोल सी भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर एक स्पेस देना है और देने के बाद से फिर टेक्स्ट को पेस्ट करना है। फिर आपको एक स्पेस देना है और यहाँ पर एक टेक्स्ट टैब का यहाँ पर पेस्ट कर देना है और फिर से वही प्रोसेस यहाँ पर भी आपको दोहरा लेना है। दोस्तों इतना करने के बाद आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो हमारा टेक्स्ट है वो पूरी तरह से यहाँ पेज पर आ चुका है और अब हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करने वाले हैं। दोस्तों इसको सेलेक्ट करने के बाद इसकी हम एक कॉपी क्रिएट करेंगे कंट्रोल सी करके और इसको हम कंटिन्यू पेस्ट करते चले जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमने इसको पेस्ट कर लिया है और पेस्ट करने के बाद यहाँ पर हमने एक बीच में स्पेसिंग भी दे रखा था ताकि थोड़ा सा इनके बीच में एक दूरी भी आ जाए। तो यहाँ पर हमने पेस्ट कर लिया है और नीचे जो एक एक्स्ट्रा लाइन सी आपको दिख रही है इसको हम कंट्रोल जेड भी करके या फिर सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे। तो आप देखिए यहाँ पर जो है हमारा पूरा टेक्स्ट जो है वो लिखा हुआ आ चुका है। दोस्तों इसको कंट्रोल ए करके हम सेलेक्ट कर लेंगे और अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप बड़े आसानी के साथ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसका थोड़ा सा कलर जो है वो अपने हिसाब से चेंज कर लिया है। इसको आप, हम आपको यही रिकमेंड करेंगे कि इसको बिल्कुल ही हल्के में रखिएगा ताकि ऊपर में जो टेक्स्ट लिखा जाए वो आसानी के साथ आपको देखने को मिल जाए। तो मैंने यहाँ पर हल्का सा यहाँ पर कलर जो है ले लिया है और इसको हम ओके कर देंगे। और इतना कर लेने के बाद अगर आप चाहें तो इसको और भी आकर्षक तरीके से अलाइजमेंट वगैरह भी सेट कर सकते हैं। जैसे मैंने इसका अलाइजमेंट सेंटर कर लिया और सेंटर करने के बाद से अब जो है हम चलेंगे ऊपर टैब वाले एरिया में और यहाँ पर जा करके हमने मार्जिन वाले डिज़ाइन टैब में हम चले जाएंगे और यहाँ से जो हेडर और फुटर का जो टैब है इसको हम यहाँ पर क्लोज कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर हम इसको क्लोज कर देंगे तो आप देखिए ये बॉर्डर अभी भी लगा हुआ आपको दिख रहा है। तो फिर से आपको यहाँ पर एक बार डबल क्लिक करना होगा और ये जो बॉर्डर दिख रहा है इसको आप हटाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इस शेप को सेलेक्ट करना होगा। जैसे ही शेप सेलेक्ट करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर फॉर्मेट नाम का एक आपको टैब मिल जाएगा और इस टैब पर आकर के आपको क्लिक करना है और इसके शेप के आउटलाइन को आपको यहाँ से नो आउटलाइन कर देना है। दोस्तों आप यहाँ से नो आउटलाइन कर दीजिए और उसके बाद डिज़ाइन टैब में जा करके और हेडर वाले एरिया को बंद कर दीजिए। दोस्तों अब आप देख पा रहे होंगे कि पूरे पेज पर जो है वाटर मार्क लग चुका है। और अब आप जितना भी पेज इंसर्ट करते जाएंगे उन सभी पर वाटर मार्क लगा हुआ आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि हर एक पेज पर वाटर मार्क जो हमने लगाया हुआ है वो पूरे के पूरे पेजों पर यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और अब आप इसके ऊपर अगर कोई टेक्स्ट टाइप करते हैं तो आप देखेंगे कि उसका जो लिखावट होगा वो बड़े ही अच्छे तरीके से आपको देखने के लिए भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमने एक टेक्स्ट टाइप कर लिया और इक्वल रैंड लिखने के बाद से यहाँ पर हम एंटर करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर जो हमारा टेक्स्ट है इसकी हम जूमिंग अगर थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो आपको बड़े ही आसानी के साथ पेज पर समझ में भी आएगा। तो दोस्तों आप देख पाएंगे कि आपका यहाँ पर बॉर्डर भी जो वाटर मार्क के तौर पर है ये वाटर मार्क भी आपको शो हो रहा है और साथ ही साथ जो हमने टेक्स्ट लिखा है ये भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जा रहा है। तो बड़े ही अच्छे तरीके से हम लोगों ने पेज पर वाटर मार्क लगाना सीख लिया। अब हम कंट्रोल एन करके और आपको पेज के चारों तरफ बॉर्डर लगाना भी सिखा देते हैं। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा पेज की जूमिंग को हम कम कर लेते हैं और फिर से वही आपको काम करना है, ऊपर वाले एरिया में जाना है और यहाँ पर डबल क्लिक करके हेडर का सेक्शन जो है वो एक्टिव कर लेना है और उसके बाद से फिर से आपको चलना है इंसर्ट टाइप के अंतर्गत और इंसर्ट में आने के बाद से आपको शेप वाले एरिया में चले आना है। दोस्तों शेप में आने के बाद से आपको एक रेक्टेंगल लेना है और रेक्टेंगल लेने के बाद से इसको पेज पर ड्रैग करना है। दोस्तों ड्रैग कर लेंगे और यहाँ पर इस शेप के अंदर भी आपको राइट बटन क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऐड टेक्स्ट पे चले जाना है। दोस्तों सेम टू सेम प्रोसेस आपको यहाँ पर भी रिपीट करना है। यहाँ पर भी आपको जो भी नाम देना है जिसे आप वाटर मार्क के तौर पर, सॉरी बॉर्डर के तौर पर आप रखना चाहते हैं वो यहाँ पर टाइप करिए, इसको सेलेक्ट करिए, इसकी एक कॉपी बनाइए और कॉपी बनाने के साथ स्पेस करिए और यहाँ से इसको आप आगे की तरफ बढ़ाते चले जाएंगे तो आप देखेंगे कि बड़े ही आसानी के साथ यहाँ पर जो है आ चुका है। लास्ट वाला टेक्स्ट यहाँ पर शो नहीं हो रहा है तो हल्का सा इसको आगे की तरफ खिसकाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो हमने बॉर्डर के तौर पर टेक्स्ट लिखा है वो आ चुका है। और अब जो है इसको हम यहाँ से चले जाएंगे फॉर्मेट के अंतर्गत और यहाँ से इसके आउटलाइन को हम हटा देंगे। दोस्तों आउटलाइन हमारा हट चुका है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आउटलाइन हट चुका है। अब आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल बटन प्रेस करना है और जैसे ही इसके लाइन पे आएंगे तो आप देखिए यहाँ पर माउस का पॉइंटर बदल चुका है। इसके बाद डबल क्लिक करके और उसके बाद बाहर की तरफ खींचेंगे तो आप देखिए यहाँ पर वो लिखावट जो है उसकी एक कॉपी बन चुकी है। आप चाहे तो इसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, लेकिन हम आपको कहेंगे कंट्रोल बटन के साथ करेंगे तो आपका काम बड़ा आसान हो जाएगा। इसके बाद इसको पकड़ करके और नीचे फूटर वाले सेक्शन में आपको लेके चले जाना है। दोस्तों आपको बस इसको पकड़ना है और माउस को ड्रैग करते हुए आपको बड़े आसानी के साथ नीचे की तरफ आ जाना है और फूटर वाले एरिया में इसको जहां भी आप सेट करना चाहते हैं उसे सेट कर लीजिए। इसके बाद से इसको सेलेक्ट रहने दीजिए और शिफ्ट बटन प्रेस कर लीजिए और आप चले जाइए स्क्रॉल बार को पकड़ करके ऊपर में और यहाँ ऊपर वाले हेडर के भी बॉक्स को सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के साथ आपको चले जाना है यहाँ पर फॉर्मेट के अंतर्गत और फॉर्मेट में आने के बाद से आपको यहाँ अरेंज ग्रुप में ऑप्शन मिल जाएगा अलाइजमेंट का।
दोस्तों अलाइजमेंट में आने के बाद से यहाँ पे क्लिक करना है और अलाइजमेंट सेंटर कर देना है। तो जो शेप का अलाइजमेंट होगा वो बिल्कुल बीचों बीच दोनों एक बराबर हो जाएगा। दोस्तों इतना करने के बाद फिर से आपको एक बार फिर से कंट्रोल बटन प्रेस करके और इसकी एक और कॉपी जो है वो बाहर निकाल लेनी है और उसके बाद से इसको यहाँ कॉर्नर में पकड़ करके और अंदर की तरफ खींचना है। दोस्तों आप जैसे ही खींचेंगे तो आप देखिए आपका लिखावट जो है इस तरह से हो गया है और अब जो है इसको नीचे की तरफ भी पकड़ करके हमको खींच लेना है। हम इसको पहले ऊपर में शिफ्ट कर लेते हैं और शिफ्ट करने के बाद अब हम नीचे में आ करके और इसको नीचे की तरफ पकड़ करके खींच कर ले जाएंगे। दोस्तों जितना भी लंबा आप यहाँ पर बॉर्डर रखना चाहते हैं इसको यहाँ पर खींच करके और नीचे की तरफ आपको कर लेना है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर इसको यहाँ तक खींच करके कर लिया है और अब आप देखेंगे कि आपका जो लिखावट है वो इस तरीके का आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। दोस्तों इसके बाद से आपको यहाँ पर फॉर्मेट टैब के ही अंतर्गत सबसे पहला जो ग्रुप मिलेगा वो मिल जाएगा आपको टेक्स्ट नाम का। दोस्तों टेक्स्ट में चले जाएंगे और आपको एक ऑप्शन हाईलाइट होकर के मिल जाएगा टेक्स्ट डायरेक्शन का। इस पर आप क्लिक करिए और आप देखेंगे कि यहाँ पर जो आपकी लिखावट थी वो बिल्कुल अपने हिसाब से डायरेक्शन में आ चुका है। और दोस्तों यहाँ पर इसको थोड़ा सा हम और ऊपर की तरफ पहले कर लेते हैं शेप को और उसके बाद से हम इसकी सेटिंग को और बेहतर तरीके से करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है एरो बटन के थ्रू आप इसका अलाइनमेंट बेहतर तरीके से सेट कर लीजिए और फिर नीचे आकर के और जहाँ पर ये टेक्स्ट खत्म हो रहा है वहाँ पे क्लिक करके और एक बार अपना टेक्स्ट और आप टाइप कर सकते हैं या फिर कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, इसकी एक कॉपी बना लेते हैं और कॉपी बनाने के बाद यहाँ पर ला करके हम पेस्ट कर देंगे। आप देखिए यहाँ पर लगभग टेक्स्ट जो है यहाँ पर तो पूरी तरह से फिल हो चुका है। और अब जो है हम इसी की एक कॉपी बना करके यानी कंट्रोल बटन को प्रेस करके इसकी हम एक कॉपी बना लेंगे और इसको ठीक दूसरे साइड में हम लेके चले जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हम इसकी एक कॉपी क्रिएट कर लेते हैं और कॉपी क्रिएट करने के बाद हम ठीक अपोजिट में यानी दूसरे साइड में हम इसको रख लेते हैं और उसके बाद स्क्रॉल बार को हल्का सा ऊपर की तरफ खिसका करके और इसके बाद हम इसकी भी सेटिंग को करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम इसको पकड़ के थोड़ा सा पतला करेंगे और पतला करने के बाद अब इस शेप को हम लेके चले जाएंगे, शिफ्ट करेंगे बिल्कुल पेज के लेफ्ट साइड में और यहाँ पर आने के बाद से हम इसकी सेटिंग को भी बदलने का काम करेंगे। हम इसको टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर पहले हम एरो बटन के थ्रू इसको बिल्कुल सही कर लेते हैं और हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करके और टेक्स्ट को सेलेक्ट करके और यहाँ पर टेक्स्ट डायरेक्शन की तरफ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर हम जैसे ही बीच में क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट डायरेक्शन वाला ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा और यहाँ पर हम क्लिक करके इसको देखते हैं कि ये अपोजिट के रूप में बिल्कुल, जी हाँ दोस्तों, यहाँ बिल्कुल अपोजिट के रूप में चेंज हो चुका है। और अब हम इसकी अलाइनमेंट को बेहतर तरीके से सेट कर लेते हैं। और दोस्तों इसको सेट करने के बाद आप चाहें तो इनमें जो भी मन चाहा कलर देना चाहते हैं तो आप कलर भी दे सकते हैं। इसकी जैसी भी फॉर्मेटिंग आप करना चाहते हैं बड़े आसानी के साथ फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। दोस्तों ये जो नीचे का हमारा बॉर्डर है इसको हल्का सा हम पकड़ करके ऊपर की तरफ खिसका लेंगे या एरो बटन की मदद लेंगे और इसको ऊपर की तरफ यहाँ पे हम खिसका करके कर लेंगे ताकि ये पेज पर पूरी तरह से बॉर्डर के फॉर्मेट में हो जाए। और दोस्तों इतना कर लेने के बाद से अब जो है हम यहाँ पर इसको बाहर में आकर के क्लिक कर देंगे, यानी डिजाइनिंग टैब में जा करके और इसके हम हेडर फुटर वाले एरिया को हटा देंगे। अब आप देखिए यहाँ पर बड़े ही आसानी के साथ आपके नाम का बॉर्डर जो है वो पूरे पेज पर लग चुका है। अब जितने भी पेज आप इंसर्ट करेंगे सभी पेजों पर आपको बॉर्डर लगा हुआ मिल जाएगा, वो भी आपके नाम का। तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि यह दोनों के दोनों तरीके जो है आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे होंगे और अगर ये आपको दोनों का दोनों सेटिंग जो है वो बहुत अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, क्योंकि इस तरह का बहुत ही खास इंटरेस्टिंग वीडियो हम आपके लिए लगातार लाते रहते हैं। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके और सामने बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। मिलते हैं अगले कुछ खास वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद।